हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 6 अप्रैल 2019 और यह हमारी 121वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है वो आप तक लेकर आए हैं। दोस्तों मुझे बहुत से कमेंट आते हैं कि आप एमपी करंट अफेयर के और क्वेश्चन ऐड कीजिए। तो दोस्तों जितने भी पर डे क्वेश्चन बनते हैं वो सभी आप तक लेकर आते हैं। और आपको बता दें दोस्तों जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सिर्फ और सिर्फ एमपी से नहीं वर्ल्ड से भी पूछे जाते हैं। तो जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो सभी आप तक लेकर आते हैं। दोस्तों बेल आइकन में एक क्वेश्चन दिया गया है, उसको आप सॉल्व जरूर करें, वो प्रीवियस डे का एक क्वेश्चन है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में यूपीएससी परीक्षा में किसने टॉप किया है? तो इसका सही ऑप्शन है कनिष्क कटारिया। हाल ही में कनिष्क कटारिया ने यूपीएससी परीक्षा 2018 में टॉप किया है। सेकंड नंबर पर है अक्षत पटेल और थर्ड पर है जुनैद अहमद। इन्होंने तीनों ने यूपीएससी परीक्षा में फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक हासिल की है। दोस्तों अब बात आई है यूपीएससी की, तो आपको इसके बारे में बता दें यूपीएससी का full form union public service commission होता है, यानी संघ लोक सेवा आयोग। यूपीएससी की स्थापना 1 अक्टूबर 1926 में की गई थी। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और यूपीएससी के चेयरमैन हैं अरविंद सक्सेना। तो इतना आपको यूपीएससी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई फीफा रैंकिंग में कौन सी टीम टॉप पर है? तो इसका सही ऑप्शन है बेल्जियम। हाल ही में आई फीफा रैंकिंग में बेल्जियम टीम पहले स्थान पर है, सेकंड पर है फ्रांस और थर्ड पर है ब्राज़ील। तो दोस्तों ये तीनों टीमें फर्स्ट सेकंड और थर्ड स्थान पर हैं। वहीं अगर भारत की बात की जाए तो भारत 101वें स्थान पर पहुंचा है। हाल ही में भारत ने 2 अंक की छलांग लगाई है। पूरे वर्ल्ड में इसका स्थान 101वां है और वहीं एशिया में भारत का स्थान 18वां है। दोस्तों अब बात आई है फीफा की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको फीफा के बारे में बता दें। फीफा की स्थापना 21 मई 1904 में की गई थी। हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। फीफा के हेड हैं गियानी इन्फेंटिनो और फीफा का मोटो है for the game for the world. ये मोटो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। एक बार फिर आपको बता दें फीफा का मोटो है for the game for the world. तो दोस्तों इतना आपको फीफा के बारे में याद रखना है। Next question, N U G E N mobility summit 2019 का आयोजन कब किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है 27 नवंबर। यह आयोजन 27 से 29 नवंबर 2019 में किया जाएगा। नवंबर में मनेसर एनसीआर में यह समिट आयोजित किया जाएगा। इस समिट का मुख्य उद्देश्य विचारों का आदान प्रदान करना है और ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी के विकास पर बल देना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे पहले वी एस सिक्स इंजन का उपयोग कहाँ किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है नई दिल्ली। नई दिल्ली में भारत में सबसे पहले वी एस सिक्स इंजन का उपयोग किया जाएगा। आपको पता है लास्ट ईयर भारत में वी एस सिक्स इंजन को कब कंपलसरी किया गया था, 2017 में कंपलसरी किया गया था, पर अब वी एस सिक्स इंजन का उपयोग 2020 तक भारत में पहली बार किया जाएगा। दोस्तों अब बात आई है दिल्ली की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको दिल्ली के बारे में बता दें। दिल्ली की मैप में ये जगह दिल्ली को दर्शाती है। दिल्ली के गवर्नर हैं अनिल बैजल, मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल और दो उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया था। तो इतना आपको दिल्ली के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे MadhyaPradesh में राष्ट्रीय क्रांतिकारी अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है बलवीर सिंह। हाल ही में MadhyaPradesh में बलवीर सिंह को राष्ट्रीय क्रांतिकारी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये पद्मश्री विजेता भी हैं। इन्होंने पंजाब में जन सहयोग से काली बेई नदी को स्वच्छ, साफ और प्रवाहमान बनाया था, जिस कारण इन्हें पद्मश्री दिया गया था और अब हाल ही में इन्हें उज्जैन में क्रांतिकारी अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। तो बलवीर सिंह के बारे में आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन MadhyaPradesh में उद्यानिकी विभाग के संचालक बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है कविंद्र कियावत। हाल ही में MadhyaPradesh में उद्यानिकी विभाग के संचालक बने हैं कविंद्र कियावत। ये MadhyaPradesh प्रशासन अकेडमी के प्रभारी भी हैं और अब उद्यानिकी विभाग का भी प्रभार इन्हें दिया गया है। लेकिन हाल ही में ये महाराष्ट्र में चुनाव करने जा रहे हैं, जिसके कारण ये वहां से लौटने के बाद अपना पद संभालेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय वायुसेना कितनी सबमरीन प्रोजेक्ट 75 के अंदर बनाएगी? जिसका सही ऑप्शन है 6। हाल ही में भारतीय वायुसेना 6 सबमरीन प्रोजेक्ट 75 के अंदर बनाएगी। इन पनडुब्बियों को बनाने की लागत करीब पचास हजार करोड़ रुपए है। यह सबमरीन 500 किलोमीटर की रेंज में मार करने वाली मिसाइलों से लैंस की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयकर विभाग का सॉफ्टवेयर इनसाइट को हाल ही में कहाँ लॉन्च किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में आयकर विभाग की सॉफ्टवेयर इनसाइट को इंदौर में लॉन्च किया गया है। इस सॉफ्टवेयर के जरिए अब एमपी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट करदाताओं पर नज़र रखेगा। 30 लाख की अधिक संपत्ति बेची या खरीदी जाएगी, अब इस पर नज़र रहेगी और इनकम टैक्स इनसाइट ऐप के जरिए यह पता लगा सकती है।
दोस्तों, अब बात आई है इंदौर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको इंदौर के बारे में बता दें। मिनी मुंबई के नाम से जाना जाता है इंदौर, होलकर नगरी, अहिल्या नगरी, इनके नाम से भी इंदौर को जाना जाता है। देश का पहला ऐसा शहर है जहां आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित की गई थी। राष्ट्रीय सोया अनुसंधान केंद्र इंदौर में ही स्थापित किया गया है। प्रदेश का एकमात्र डेंटल कॉलेज इंदौर में ही स्थित है। देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय जो MadhyaPradesh की सबसे बड़ी विश्वविद्यालय है, यह इंदौर में ही स्थित है। रालामंडल वन्यजीव अभ्यारण्य इंदौर में ही बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पारदर्शिता अनुसार कौन सी पार्टी विज्ञापन पर सबसे ज़्यादा खर्च करती है? तो इसका सही ऑप्शन है बीजेपी। बीजेपी विज्ञापन पर भारत में सबसे ज़्यादा खर्च करती है। इसके बाद आंध्र प्रदेश की वाईएसआर पार्टी है जो विज्ञापन पर सबसे ज़्यादा खर्च करती है। दोस्तों, अब बात आई है बीजेपी के, तो आपको इसके बारे में बता दें, बीजेपी की स्थापना 1980 में की गई थी। बीजेपी का हेडक्वार्टर दिल्ली में है और बीजेपी के प्रेसिडेंट हैं अमित शाह है। तो इतना आपको बीजेपी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस महिला को गूगल इंडिया में इंडस्ट्री हेड बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है मयूरी कांगो। हाल ही में मयूरी कांगो को गूगल इंडिया में इंडस्ट्री हेड बनाया गया है। इससे पहले ये एक अभिनेत्री थी और इन्होंने बहुत सी कंपनीज में काम किया है। अब हाल ही में गूगल इंडस्ट्री में हेड बनाया गया है। दोस्तों, अब बात आई है गूगल की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट गूगल के बारे में बता दें। हाल ही में गूगल इंडिया के जो हेड थे उनका नाम है राजन आनंदन। इन्होंने गूगल से इस्तीफा दिया है। ये इसी महीने के अंत में गूगल से इस्तीफा दे देंगे। Rajan Anandan South East Asia और इंडिया के हेड थे। तो इतना आपको गूगल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसी उपराष्ट्रपति जी ने राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो इसका सही ऑप्शन है योगेंद्र जैन। हाल ही में योगेंद्र जैन को उपराष्ट्रपति जी ने राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया है। आपको बता दें, हमारे जो उपराष्ट्रपति हैं वह हैं वेंकैया नायडू। ये MadhyaPradesh के योगेंद्र जैन MadhyaPradesh के सागर के रहने वाले हैं। इन्होंने प्राकृतिक भाषा जैन विद्या में उल्लेखनीय कार्य किया है, जिसके कारण इन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में MadhyaPradesh में कहाँ होली मिलन समारोह आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है bhopal. हाल ही में MadhyaPradesh में bhopal में होली मिलन समारोह आयोजित किया गया है। bhopal में यह मेला पिछले 28 वर्ष से लगाया जा रहा है। इस समारोह में सभी धर्मों के लोगों के साथ मुख्यमंत्री कमलनाथ जी भी मौजूद थे।
दोस्तों, अब बात आई है bhopal की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको bhopal के बारे में बता दें। झीलों के शहर से bhopal को जाना जाता है। MadhyaPradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व bhopal में ही है। आपको बता दें, भारत का पहला आपदा प्रबंधन केंद्र bhopal में ही स्थापित किया गया था। भारत का पहला मॉडल ब्लड बैंक bhopal में ही स्थित है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित की गई थी bhopal में। ताजुल मस्जिद, जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह bhopal में ही स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र और प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क ये bhopal में ही स्थापित किए गए हैं। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, bhopal में 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण bhopal में हजारों मौतें हो गई थीं। तो दोस्तों, इतना आपको bhopal के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MadhyaPradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।